bihar में तो आज तक वो पाँच लाख की बात तो बहुत दूर है। उसके आसपास की भी सभा नहीं कर पाए। अब उत्तर प्रदेश में चले हैं, फिर मध्य प्रदेश में भी जाएँगे। इंडी जो गठबंधन है उसमें श्री Nitish Kumar जी अपने स्वयं के कारण आज किस राजनीतिक स्थिति में पहुँच गए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation में हूँ आपके साथ नरोत्तम। मुख्यमंत्री Nitish Kumar बनारस में एक सभा को संबोधित करने वाले थे, लेकिन उनकी सभा अब रद्द कर दी है। इसके बाद bihar के सियासत में इसकी चर्चा खूब हो रही है। Bihar सरकार के मंत्री और यूपी के प्रभारी श्रवण कुमार कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री और उनकी पार्टी Nitish Kumar से डर गई है, इसलिए उनकी सभा को रद्द करवा दी। हमारे साथ है पूर्व उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद। आप लोग डर गए हैं इसलिए नीतीश जी की सभा को रद्द करवा दिए।
देखिए, आप ही लोग से पता चल रहा है कि उनकी कोई सभा है और सभा तो होती रहती है लोकतंत्र में, तो उनको जितना सभा करना है करे। पाँच लाख की सभा की क्या बात है, वो दस लाख की सभा भी कर सकते हैं, इसमें किन्हीं को क्या कठिनाई है। लेकिन सबको पता है कि इंडी जो गठबंधन है उसमें श्री Nitish Kumar जी अपने स्वयं के कारण आज किस राजनीतिक स्थिति में पहुँच गए कि आज उन्हें कोई संयोजक बनाने के लिए तैयार नहीं है, उन्हें कोई प्रधानमंत्री का चेहरा बनाने के लिए तैयार नहीं है। Bihar में अठारह वर्षों तक उनके वो मुख्यमंत्री के पद पर आसीन रहे, अपने बूते सरकार बनाने की स्थिति में नहीं है। Bihar में तो आज तक वो पाँच लाख की बात तो बहुत दूर है, उसके आसपास की भी सभा नहीं कर पाए। अब उत्तर प्रदेश में चले हैं, फिर मध्य प्रदेश में भी जाएँगे, जहां उनके दसों उम्मीदवार, एक उम्मीदवार छोड़कर जो शायद एक हज़ार समथिंग उन्हें वोट मिला था, शेष दो सौ, तीन सौ, चार सौ में सिमट गए थे, तो वहाँ भी इनको पाँच लाख दस लाख की रैली करनी चाहिए। देखिए, भारतीय जनता पार्टी जिस, जिस प्रकार से देश में आम लोगों के हित के लिए सरकार चला रही है, आम लोगों तक कल्याणकारी योजनाओं को पहुंचाने का काम किया है, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत एक सशक्त भारत के रूप में आज दैदीप्यमान है। तो स्वाभाविक है कि और जिस प्रकार से विगत राज्यों के चुनाव में तीनों राज्यों में भारतीय जनता पार्टी ने आज मजबूती से अपनी सरकार बनाई है। दो राज्यों में तो हम थे भी नहीं लंबे वक्त से, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार थी, राजस्थान में भी एक कार्यकाल पहले कांग्रेस की सरकार रही है।
तो इनमें लगता है काफ़ी घबराहट हो गई है और अपनी राजनीतिक वजूद को बचाए रखने के लिए कांग्रेस बार बार भारतीय जनता पार्टी के साथ तुलना करके राजनीतिक खबर के रूप, राजनीतिक खबर के में रहना चाहती है। तो ठीक है, अगर लगता है कि इस तरह की बातें करके ही वो उनकी राजनीतिक जीवंतता है तो हमें क्या परेशानी है। लेकिन देश की जनता सब समझती है, bihar की भी जनता समझ रही है कि bihar में किस प्रकार से कानून व्यवस्था बिगड़ती रही, आम लोग भ्रष्टाचार से परेशान है। लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी इंडी गठबंधन में व्यस्त हैं, इनके जो शेष मंत्री हैं वो, वो इनके इन्हें आरती उतारने में व्यस्त हैं। तो स्वाभाविक है कि खबर में बने रहने के लिए इस तरह की सगुफा, इस तरह का सगुफा ये जानबूझकर छोड़ते हैं जिससे कि इनकी अहमियत बनी रहे।
आप लोग अधिकारियों पर दबाव डालकर उनकी सभा को रद्द करवाए हैं।
<laughs> देखिए, मुझे तो हँसी लगती है कि इस तरह के बयान देकर क्यों राजनीति में इतनी हास्यास्पद स्थिति जनता दल यूनाइटेड के नेता बनाना चाहते हैं। कुछ तो गंभीरता को बना कर रखें।
आप लोग को नहीं लगता कि अगर प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र में Nitish Kumar सभा करेंगे तो आप लोग को नुकसान होगा?
अब देखिए, अब मैंने, मैं फिर दोहरा रहा हूँ, ये जानबूझकर इस तरह की बातों को लोगों के बीच में रखकर ये अपने राजनीतिक हैसियत को बढ़ाना चाहते हैं।
bihar में इन्वेस्टर्स समिट हो रहे हैं, जिस अडानी को लेकर आप लोग और प्रधानमंत्री को कोसा जाता था, उस अडानी समूह भी bihar में इन्वेस्ट करेगी।
नहीं, करना ही चाहिए। जितने भी उद्योगपति हैं भारत के, जो भारत में उद्योग खड़ा करके देश को एक बेहतर करने का काम किया है, अडानी अगर bihar में निवेश कर रहे हैं, इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है। लेकिन अनावश्यक किसी के नाम के साथ उन्हें जोड़ना, अडानी तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कि जब केंद्र में सरकार रही है तब इंदिरा गांधी जी के डाइनिंग टेबल पर वो भोजन करते दिखे हैं। तो ये सब बिल्कुल बेमानी बातें हैं। ये सब, ये सारी चीज़ें ऐसे ही लोग बोलते हैं जिन्हें सिर्फ खबर में बने रहने की आदत होती है। अडानी जी निवेश कर रहे हैं तो उनका स्वागत है।
अब bihar में भी आप लोग अयोध्या में श्री राम का मंदिर बना रहे हैं, bihar में माँ सीता का मंदिर बनेगा। Nitish Kumar आप लोग के पिच पर बैटिंग करने के लिए तैयार हो रहे हैं।
नहीं, देखिए, पिच पर बैटिंग करने की बात नहीं है। जो बाबरी मस्जिद के कारण जो परिस्थितियां बनी थी, रामलला का मंदिर, वो सारे प्रतीक के चिन्ह वहाँ उपलब्ध थे और वैधानिक तरीके से माननीय प्रधानमंत्री जी और उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जी ने इस इस विवाद को समाप्त कराया और एक भव्य मंदिर का निर्माण कराया। अयोध्या का एक स्वरूप बदला है और जगत जननी जानकी माता का तो जन्म स्थान है bihar सीतामढ़ी पुरौना धाम। अगर वहाँ मंदिर बनता है तो स्वागत करना, ये स्वागत कर, करना चाहिए। माँ जानकी का मंदिर bihar में उसका निर्माण हो तो इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है।
तो आपने सुना क्या कुछ कर रहे थे तारकिशोर प्रसाद। अब बने रहे News4Nation के साथ।